हेलो एवरीवन, आज जनता की भारी डिमांड पर, मतलब मेरे स्टूडेंट्स जो कि टीचर हैं, उनकी काफ़ी डिमांड थी कि सर ये क्वेश्चन आप ज़रूर से लाएं, क्योंकि ये बहुत सारी कोचिंग में अक्रॉस द कंट्री पूछा जाता है और ये बहुत परेशान करके रखा हुआ है। कई लोग बेचारे बहुत सारी बहस में भी फंस जाते हैं कि यार ये गलत है, लेकिन कोई सुनता नहीं है और ये चलता आ रहा है। बहुत सारे आप कोचिंग्स के मटेरियल में, बहुत सारी बुक्स में ये क्वेश्चन पाएंगे। क्वेश्चन क्या है आप देखिएगा। क्वेश्चन ये है, वन के जी का ब्लॉक, टू के जी का ब्लॉक और फोर न्यूटन का फोर्स लग रहा है। यहाँ पर म्यू है पॉइंट वन, ये है म्यू है पॉइंट थ्री, और पूछा जाता है कि बताइए tension in the string, tension कितनी होगी और Friction फोर्स की वैल्यू क्या होगी। Friction फोर्स की वैल्यू पूछी जाती है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जनरली लोग करते क्या है, लोग फटाफट इसको सॉल्व करते हैं। वो कहते हैं अच्छा ये भी बता, ये भी थोड़ा स्टाइल मारने के लिए कहते हैं कि नहीं नहीं, पहले स्ट्रिंग जो है ना वो हमने जस्ट टाइट की थी, मतलब इनिशियल टी जीरो था जब हमने रखा था, before applying the force tension was zero. अब तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चलिए साहब देख लेते हैं हो जाएगा कि नहीं। तो कैसे करते हैं सॉल्व, पहले ये बताता हूं। लोग लोग कहते हैं फोर न्यूटन ये है, मैक्सिमम Friction फोर्स कितना हुआ टू न्यूटन, पीछे लगाया टू न्यूटन, बता कितना बचा कितना दो न्यूटन, दो न्यूटन यहां पर लगाया, Tension की वैल्यू दो न्यूटन आ गई सर। और यहां दो न्यूटन अगर हम लगाएंगे तो Friction आ रहा है थ्री न्यूटन और हो गया काम। Friction की वैल्यू दो न्यूटन आ गई, Tension भी आ गया, सारी वैल्यू आ गई, सारी Tension खत्म और आंसर निकाल दिया भाई साहब, निकल लिया आगे। मैंने कहा ऐसे कैसे निकाला आंसर? क्या आंसर ऐसे निकाला कि भाई Tension जीरो, चार न्यूटन फोर्स लगाया आपने, और मैक्सिमम Friction फोर्स क्या होता है साहब, म्यू इंटू एम जी, तो म्यू की वैल्यू है पॉइंट वन, एम है टू, जी है टेन, और ये आ गया two newton, two newton max, और आप लगा रहे हो फोर न्यूटन। मैं कहा नहीं जी, ऐसे नहीं काम बनेगा। आपकी इक्वेशन होगी पहले वाले ब्लॉक पे ही T plus friction equals to four newton. चलेगा तो नहीं, ये तो कंफर्म है क्योंकि दोनों का मैक्सिमम Friction फोर्स जो है वो चार न्यूटन से बड़ा है, तो ये तो कंफर्म है, चलेगा नहीं। तो आपकी इक्वेशन ये हो सकती है, आप नहीं कह सकते, यहीं से शुरू हो रही है बात, ध्यान से सुनिएगा क्यों ये क्वेश्चन के सोल्यूशन गलत आते हैं। लोग Tension जीरो ले लेते हैं, नहीं कह सकते। यहां पर Friction और Tension दोनों इनडिटर्मिनेट हैं, आज के बाद जान लें और इस पर क्वेश्चन बनाना प्लीज बंद कर दें, अगर बनाते भी हैं तो। Tension क्यों जीरो है? Tension इसलिए जीरो नहीं, मतलब सॉरी, Tension क्यों जीरो नहीं कह सकते? देखिए पहले मैं अपने लॉजिक से देता हूं, बताता हूं आपको, फिर मैं आपको इस पर आया हुआ 2018 का जर्नल दिखाऊंगा। उस जर्नल में एक्सपेरिमेंट्स किए गए और ऑथर ने प्रॉपरली कंक्लूड किया कि ऐसे क्वेश्चंस में इनडिटर्मिनेट रहता है Friction. हालांकि मैंने इसमें 2008 में आईआईटी कानपुर के प्रोफेसर से बात भी की थी, उनसे कंफर्म किया था, क्योंकि आईआईटी जेई में एक बार बहुत पहले क्वेश्चन आया था जो कि इसी तरीके का था, वहां पर भी Friction इनडिटर्मिनेट था, तो उनसे भी कंफर्म किया था, उन्होंने भी कंफर्म किया था, लेकिन उनसे चूंकि फोन पर बात हुई थी, कोई प्रूफ नहीं था मेरे पास। तो मैं अब आपको 2018 का भी जर्नल दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं बता देता हूं कि लॉजिक क्या है, क्यों नहीं बता सकते। लॉजिक ये है क्योंकि आप स्ट्रिंग भी इनएक्सटेंसिबल लेते हो और Friction में भी इंपेंडिंग मोशन का Friction अपोज करता है। फॉर एग्जाम्पल आप ये भी तो कह सकते हो कि Friction, अगर मान लीजिए Friction नहीं होता, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, एक स्टूडेंट ही आपको ये लॉजिक दे सकता है या कोई भी आप जिसको बता रहे हो लॉजिक दे सकता है कि अगर Friction नहीं होता तो क्या ये चलता। पहले तो आप ये देखें, मान लीजिए चलता, अब क्या मैं ये बता सकता हूं कि गारंटी से अब Friction अगर ये चल रहा है तो Friction तो पूरा काइनेटिक होना चाहिए। अगर चलता और नहीं चलता, अगर नहीं चलता तो हम Friction की वैल्यू मैक्सिमम या जितनी रिक्वायरमेंट होती वो लगाते। लेकिन होता क्या है, प्रॉब्लम क्या है, मतलब मैं इस, अपनी बात को बताने के लिए एक और छोटा सा एग्जाम्पल ले रहा हूं, वो ध्यान से सुनेंगे तो शायद आपको मेरी बात समझ में आएगी। यहां पर एक वॉल बना देता हूं अपनी बात को समझाने के लिए, ठीक है। और यहां पर वन केजी का ब्लॉक ले रहा हूं और म्यू की वैल्यू ले रहा हूं पॉइंट टू। अब सुनिएगा, शायद मैं इससे अपनी बात को आसानी से समझा सकूं, इसलिए ये एग्जाम्पल ले रहा हूं। यहां पर इस जगह फोर्स लगा रहा हूं दस न्यूटन का। किसी ने कहा कि बताइए Friction कितना होगा और Tension की वैल्यू कितनी होगी, तो मैं कहता हूं दो तरीके से आंसर दिया जा सकता है। पहला, मान लीजिए मान लीजिए कि Friction नहीं है तो क्या कोई टेंडेंसी है चलने की ब्लॉक की? नहीं है, तो Friction नहीं लगेगा सर, जीरो आंसर, दैट्स इट। आप क्यों परेशान हो रहे हैं? दूसरा तरीका कि अगर Tension हल्की सी भी स्ट्रिंग, भाई किसी स्ट्रिंग में Tension आने के लिए थोड़ा डीएक्स डिस्प्लेसमेंट तो होगा ना, तभी तो Tension डेवलप होगा। तो जब दस न्यूटन आप फोर्स लगाएंगे तो हल्का सा जब ये स्लाइड होगा तो Friction आ जाएगा दो न्यूटन का, तो Tension की वैल्यू एट न्यूटन और Friction की वैल्यू दो न्यूटन। तो एक तरीका कह रहा है Friction की वैल्यू दो न्यूटन, Tension की वैल्यू एट न्यूटन। एक तरीका कह रहा है नहीं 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 Friction तो जीरो है, Tension की वैल्यू टेन न्यूटन। आप नहीं बता सकते, फाइनल आंसर ये है। क्यों? क्योंकि Tension भी इनडिटर्मिनेट है। कैसे बताता हूं, क्या Tension का ऐसा कोई फॉर्मूला होता है G M one M two by R square? होता है क्या? नहीं होता। कैसे निकालते हो? रिक्वायरमेंट के हिसाब से। ऐसे ही Friction, स्टैटिक Friction का क्या कोई फॉर्मूला होता है क्या? स्टैटिक Friction का क्या कहते हो? सेल्फ एडजस्टिंग है, रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो इसे भी इनडिटर्मिनेट ही कहते हैं। और जहां दोनों आ गए नहीं बता सकते।
उम्मीद करता हूं कि मैं अपनी बात को कुछ हद तक आपको समझा पाया हूं। वो कुछ हद तक इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि हमारे आ, हमने बहुत सालों से ये पढ़ते हुए आए हैं, इसलिए इससे कन्विंस होना थोड़ा सा मुश्किल रहता है। जनरली मैं उन टीचर्स की बात कर रहा हूं या उन स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूं जो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करते आए, तो उनके लिए सजेशन है मेरा। ये जर्नल आया हुआ है, ये द Physics टीचर का जर्नल है। इस जर्नल में ऑथर जो है वो Kenneth D Hahn and Jacob M Russell है। The indeterminate case of classical static friction when coupled with tension, इस जर्नल को आप पढ़ें, आपको बहुत डिटेल में एक्सपेरिमेंट करके इस बात को एक्सप्लेन किया गया। मैं इसके कंक्लूजन पर आ रहा हूं डायरेक्ट, ताकि आपको मुद्दे की बात बता सकूं कि आखिरकार इसका क्या कंक्लूजन है। तो देखें जरा कंक्लूजन क्या है। In conclusion, in conclusion we have found that in the case of the inclined plane, इन्होंने इंक्लाइंड प्लेन को लेकर के एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया है। Static friction is not only adjustable but also indeterminate. In identical mechanical situations, static friction can assume different magnitudes and direction. The question was posed was, जो भी question we posed was, जो भी इन्होंने starting कर दी थी किसी question को लेकर के कि हम इसका आंसर देंगे, how does the system decide on the distribution of forces, जिसके बारे में मैं बात कर रहा था। क्या बात कर रहा था याद दिलाता हूं मैं बात, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि Tension लगेगा कितना और Friction लगेगा कितना, कैसे डिसाइड करेंगे। तो how does the system decide on the distribution of force, इसका आंसर क्या है? The answer appears to be, to be that at the classical macroscopic level it does not, नहीं डिसाइड करता, नहीं बता सकते, मतलब उनका समेशन केवल बताया जा सकता है। The result, the value of static friction और Tension on the inclined plane, जो इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, are theoretically and experimentally indeterminate. Theoretically भी और एक्सपेरिमेंटली भी इनडिटर्मिनेट है, नहीं बता सकते। The single and arguably simple mechanics problem can be satisfied by more than one value for each unknown forces, मतलब इनफाइनाइट सॉल्यूशन पॉसिबल है। तो उम्मीद करता हूं मैं अपनी बात को समझा पाया हूं। आप इस तरीके की चीजों को देखने के लिए मैं कोशिश करूंगा इस जर्नल की कुछ चीजें या कोई लिंक आपके साथ शेयर कर सकूं अपने telegram चैनल पर। उसके लिए आप Subscribe करिए, इस video को Like करिए और मेरे telegram चैनल पर जरूर आइए। Thank you.